गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह आंदोलन के दौरान सबसे महत्वपून बात की हिंदू मुस्लिम सत्धा जिसमें प्रिटिश सरकार द्वारा किये गए अत्याचारों से कंधे से कंधा मिला कर जूझने की हिंबत उपची थी मुसल्मानों ने हिंदू नेताओं को मस्जदों में भाषन देने के लिए बुलाया स्वामी शद्धानन्द ने दिल्ली की जामा मस्जद में भाषन दिया दिसंबर 1919 में कॉंग्रेस का अधिवेशन अम्रत्सर में हुआ अम्रत्सर के इस कॉंग्रेस अधिवेशन में श्री निवास शास्त्री, मदन मोहिन मालविये, श्रीमती एनिवसन, बाल गंगाधर तिलक, अलिबंधू, मौलाना मुहम्मद अली, मौलाना शौकत अली, स्वामी श्रध्धनन्द और चित्रंजन दास आदी अनेक राष्ट श्रवादी नेता मौजूद थे, गांधी जी भी इस अफसर पर उपस्थित थे, इस अधिवेशन के अध्यक्ष, मोतिलाल नहरू, हाला की नरंदल के थे, लेकिन प्रिटिश सरकार की नीतियों से तंग आकर उन्होंने भी सखती का रुख अपना लिया था, उन्होंने कहा हम वैचारिक स्वत्तन्तता चाहते हैं, इस अधिवेशन में स्वागत समिती के अध्यक्ष की हैसियत से स्वामे श्रधानंद ने हिंदी में भाशन दिया था, और उन्होंने श्रुताओं को भारत माता के पुत्र तथा पुत्री कहकर सम्होधत दिया था प्रथम विश्व युद्ध के दौरान तुर्की मित्र देशों के खिलाफ रड़ा था, इसके लिए प्रिटिश नेताओं ने उसे भूसा दिलाया था कि तुर्की सामराज्य को कोई नुकसान नहीं होने दिया जाएगा लेकिन युद्ध समाप्त होने पर प्रिटिश सरकार ने न सिर्फ तुर्की सामराज्य का विखटन करने का फैसला किया, बलके सुल्तान की मान हानी भी कि इस से भारती मुसल्मानों का प्रिटिश सरकार के नीतियों पर से विश्वास उठ गया उन्होंने प्रिटिश सरकार की इस कारवाई की जोरदार खिलाफत की, भारत में चले इस खिलाफत आंदोलन के प्रमुक नेता थे मुहम्मद अली, शौकत अली, अबुलकलाम आजाद कॉंग्रस ने मुसल्मानों के साथ पूरी सहानुपू तिव्यक्त की और नवंबर 1919 में जब दिल्ली में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन हुआ तो उसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की गांधी जी ने इस अफसर पर लोगों को यही समझाया कि समस्या को हल करने का एक मात्र हल असहयोग आंदोलन है इसे खिलाफत आंदोलन के नेताओं ने थी स्विकार किया 20 फरवरी 1920 को कलकत्ता में हुए खिलाफत सम्मेलन की अध्यक्षता मौलाना अबुल कलाम आजाद में इस सम्मेलन में असहयोग आंदोलन पर एक प्रस्ताफ पास किया गया और ब्रिटिश सरकार को खिलाफत आंदोलन का मतलब समझाने के लिए एक प्रतिनिधी मंडल लंदन भीजने का निश्चय किया गया 28 मई 1920 को केंद्रिये खिलाफत कमेटी की बैचत में ये तै किया गया कि वो अहिंसक्त असहयोग आंदोलन में शामिल होंगे अबुलकलाम आजाद ने इस बारे में स्वर्ष्ट ऐलान किया अगर भारत आजाद हो जाता है और उसकी अपनी सरकार का शासन होता है जो मुसल्मानों को वही स्वतंतरता देती है जो अन्य संपर्दायां को दी जाती है तो ये इसलाम धर्म का समादेश है कि मुसल्मान हमलावरों से अपने देश की रक्षा करे चाहे वो हमलावर मुसल्मान हो या स्वयम खलीफा ही क्यों ना हो गांधी जी ने भी इस बारे में कहा था मैं भारतिय होने के नाते अपने अन्य भारतिय भाईयों के कश्ट संकतों में भागिदार होने के लिए प्रतिबद्ध हूँ अगर मैं मुसल्मानों को अपना भाई मानता हूँ तो ये मेरा कर्तव है कि अगर मुझे उनका पक्ष न्याय संगत लगता है तो मैं उनकी पूरी शक्ती से मदद करूँ 9 जून को खिलाफत कमिटी की बैठक इलाहबाद में हुए उसने असहयोग के चार मुद्दे तैकी खिताबों और उवधों का त्याग, सरकारी सिविल सेवाओं से इस्तीफा, पुलिस और सेना की सेवा से त्याग पत्र और टैक्स देने से इनकार करना जुलाई 1920 में सिंध में खिलाफत सम्मेलन हुआ जिसमें गांधी जी भी मौजूग थे उन्होंने 23 करोड हिंडूओं को आवाज दे कि वो 7 करोड मुसल्मान भाईयों की सहायता के लिए आगे आए 28 जुलाई 1920 को गांधी जी ने खोशना की कि असहयोग आंदोलन पहली अगस्त से उपवास और प्राथरा के साथ शुरू हुगा लोकमान ने बाल गंगाधर तिलक ने भी असहयोग कारेक्रम को अपना पूरा समर्थन देने का वचन दिया किन्तु दुर्भाग गिवश पहली अगस्त की प्राथा से पूर्वी रात को उनका देहान थो गया उनकी अर्थी को कंधा देने वालों में गांधी जी शौकतली और डॉक्टर किचलू प्रमुक थे गांधी जी ने कहा था मेरा सबसे प्रवल सहारा मुझसे छूट गया वो जो मनुश्यों का सिर्मौर था नहीं रहा सिंग गर्जना शान्त हो गई आने वाली असंख्य पीडियों तक हम उसे आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में याद रखेंगे ये पीडियां उसका स्मरण एक ऐसे आदमी के रूप में करेंगी जो जनता के लिए जिया और जिसने जनता के लिए जीवन विसरजित कर दिया आईए हम उनकी वीर्ता उनकी सादगी उनके अध्भुद अध्वय वसाए और उनके देश प्रेम को अपने जीवन में अपना कर भारत के एक मात्र लोक मानने का चिरस्थाई स्मारग बनाएं पहली अगस्त उन्नी सो बीस को सारे देश में पूरे जोश के साथ असहयोग आंदोलन शुरू हुआ गांधी जी, शौकत अली, मुहम्मद अली तथा अन्य लेताओं ने देश में दूर दूर तक दौरा किया लोगों में उत्साह जगाया और हिंदू-मुस्लिम एक्ता पर जोर दिया इससे जनता में न सिर्क चेतना आई बल्कि असहयोग आंदोलन का संदेश भी प्लेला चार सितंबर को कलकत्ता में कॉंग्रिस का अधिवेशन हुआ लाला लाजपत काय इसके अध्यक्ष थी इस अधिवेशन में आंदोलन के प्रस्ताव को मुहमद अली जिन्ना को छोड़कर सभी नेताओं का समर्थन लिला इसके बाद जब नाकपुर में 26 दिसंबर से 31 दिसंबर 1922 तक कॉंग्रिस का अधिवेशन हुआ तो यहां भी जिन्ना को छोड़कर सभी ने एक मत से असहयोग प्रस्ताव की पुष्टी कर देए इससे कॉंग्रेस एक ऐसी संस्था के रूप में उभर कर आई जिसका उद्देश स्वाधीनता संग्राम का संचालन करना था गांधी जी के नित्रित्व में असहयोग आंदोलन बहुत जोरों से चला इस अंदोलन में हिंदू, मुसल्मान दोनों ने कंधे से कंधा मिलाकर और पूरे जोश के साथ भाग दिया बड़ी संख्या में मुसल्मान कॉंग्रेस में भंती हो गए काशी विद्यापीट, गुजरात विद्यापीट, जामिय मिलिया इसलामिया, बिहार विद्यापीट, तिलक महराष्ट्र विद्यापीट, आदी अनेक राष्ट्रिय विद्यालियों की स्थापना हो बहुत से विद्यार्थियों ने सरकारी स्कूल कॉलेजों की पढ़ाई छोड़ दी। बहुत से शिक्षक भी उनसे इस्तीफा देकर निकल आए। बहुत से मशूर वकीलों और बेरिस्ट्रों ने अपनी वकालत छोड़ दी। और राश्ट्री आंदोलन में शामिली गए। इनने प्रमुख थे मोतीलाल नहरू, लाला लाश्पत्राय, सर्दार वल्लब भाई पटेल, पंडित जवाहर लाल नहरू, देश बंधु चितरन जंदास, विठल भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आदि। आंदोलन के प्रमुख निता थे मौलाना मुहमद अली, मौलाना शौकत अली, मौलाना अबुलकलाम आजाद और डॉक्टर अंसारी। गांधी जी को दक्षन अफ्रीका में काम करने के लिए केसरे हिंद का जो स्वर्ण पदक दिया गया था, वो उन्होंने लोटा दिया। गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने सर की उपाधी सरकार को लोटा दिया। सुभाष चंद्रबोस ने ICS से इस्तीफा दे दिया। सैकड़ों लोगों ने बिटिश सरकार से मिले खिताब और पदक लोटा दिये। बिहार के सीनियर बारिस्टर मजरुल हक जो नवाबों जैसा जीवन जी रहे थे और आलिशान कोठी में सुख सुविधाओं से भरे वातावरण में रह रहे थे। गांधी जी के प्रभाव में ऐसे आये कि उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया। और गंगा के किनारे दीघा घाच पर एक छोटे से बंगले में रहने रगे। बाद में उन्होंने सदाकत आश्रम बनवाया जो आगे चलकर राष्ट्रिय गतिविध्यों का केंद्र बना। जगा जगा विदेशी कपरों की होली जलाई ते। स्वदेशी चीजों का चर्खों का विशेशकर खदर के हाथ से बुने कते कपरों का प्रचार बढ़ने लगा। शराब और विदेशी कपरों के दुकानों के सामने कॉंग्रेस के स्वएम सेवकों ने देश भर में धरना देना शुरू किया और लोगों से उन्हें न खरीदने की बात के ही। असहयो गांदोलन जैसे जैसे तेज हुआ। बिटिश सरकार ने उसे कुचल देने के लिए उतनी ही तेजी से दमन चक्र चलाया। जगा जगा शांति पूर्ण स्वएम सेवकों और सत्या ग्रहियों को पीचा गया और उन्हें गिरफ़तार करके जेलों में डाल गया। अली बंधू, मोतिलाल नहरू, चित्रण जन्दास, लाला लाशपत गाय, मौलाना आजाद आधी तमान नेताओं को गिरफ़तार करके जेलों में बंद कर गया गया। गांधी जी के इस असहयोग आंदोलन में राष्टवात, राष्टी और धर्म का अनोखा मिश्रण था। पंडित जवाहरलाल नहरू के शब्दों में वो जन्ता जिसका मनोबल तूट रहा था। जो पिछडी और बिखडी हुई थी अजाना कुछ बैठी उसने अपना मस्ता कूँचा किया और देश व्यापी संयोक्त कारेवाही में अनुशासित ठंक से सनलग्ण हो गए। हमने महसूस किया कि उसकी यही कारेवाई उसे अजय शक्ती प्रदान करेगी। उस समय गांधी जी और उनके हजारों आस्थावान कारेकरता देश भर में फैल गए थे। और उन्होंने नगरों और गाउं में असहयोक का संदेश प्रचारित कर दिया। गांधी जी का प्रभाव ऐसा था कि सारे देश में उनकी बात सुनी और मानी जा रही थी। उन्होंने असहयोक का अर्थ बड़ी सरल भाषा में समझाया था। बुराई और भलाई में अंधेरे और उजाले में कभी सहयोक नहीं हो सकता। इसी तरह भारती जन्ता में और उसके हितों की विरोधी सरकार में सहयोक संभव नहीं है।